Hello everyone, this is Mohamed Kaif and I welcome all of you, not only welcome, I heartily welcome all of you in my YouTube channel, इसका नाम क्या है, Rank 1 Teaching, नाम क्या है इसका Rank 1 Teaching, ठीक है ना, अब मैं अपने चानल की बारे में कुछ बताओ, इससे पहले थोड़ा सा सीज़ आप मेरे बारे में जालो, ठीक है, नाम मुहमद Kaif, इससे पहले बताया था मैंने, ठीक है, उसके साथ साथ में मैं currently SYBMS में study कर रहा हूँ, येस, मैं अभी तक graduate भी नहीं हुआ हूँ, लेकिन फिर भी मैं आपको teach करने के लिए online platform पर आ चुका हूँ, ठीक है ना, लेकिन एक चीज, मैं already offline भी बढ़ाता हूँ, येस, मतलब क्या है इसका, कि सर मेरा एक offline coaching center भी है, इसका नाम है rank 1 the coaching classes, इसका ही एक part जो अभी से YouTube पर आएगा, नाम क्या है उसका, मैं repeat कर रहा हूँ, rank 1 teaching, ठीक है न सर, जो नाम है ना हमारा rank 1, जो नाम है rank 1, जो नाम है वो पूरी कोशिश करेंगे कि at least आपका level रहेगा, वो level 10, 9, 8 ना होकर कितना आज है rank 1 पर आप आओ, means आप top 1 पर हो, top 10 पे नहीं, top 20 पे नहीं, आप top 1 पर हो, यह हमारा aim होने वाला है, ठीक है, लेकिन एक चीज यार मैंने देखा है, observe किया है, छोड़ी सी एक स्टोरी है, ठीक है ना, मैंने खुद के वारे में, ठीक है, मैंने देखा है, Indian society में एक चीज मैंने observe किया है, related to education, पढ़ाई को लेकर, ठीक है ना, जैसे कि म नहीं है, अज़र मैं school time भी था, ठीक है ना, 7 वी में, 6 वी में, 5 वी में, 8 वी में, जो भी था, ठीक है ना, morning में 6 o'clock हुआ, ठीक है, मम्मी आती थी, बेड़े कैफ, उठू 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 टाइम हो गया, school आना है हमें, ठीक है ना, लेकिन एक चीज यार पता है किया, हम पूरे इच्छा से, पूरे दिल से पढ़ाई किया ही नहीं, reason क्या उसका, मैं उठा, morning में, मेरे मन में, एक छूटी सी ख्याम भी पहले कीशा, जैसे मैंने उठा, अरे यार, वही चीज, ड्रेस पहनना पढ़ेगा, यह सब कुछ करना पढ़ेगा, नास्ता, ब्रेक्पस कर जाना है, same place में जाना, ठीक है, किस लिए पढ़ाई करने के लिए, किस लिए पढ़ाई करने के लिए, लेकिन कैसा जाता था मैं, एक जिदम से, sir, unwillingness, मतलब मेरे मन में इच्छा थाई नहीं, कि यार मैं जाऊं स्कूल, कुछ मिलेगा, कुछ पढ़ने मिलेगा, कुछ नहीं, means, school जाना था, जबर्दस्ती वाला सीन था, ठीक है, मतलब सर्णा आपको जाना है, school मतलब जाना है, ऐसा था उसका है, ठीक है, लेकिन एक चीज़ पता है, reason क्या, ऐसा क्यों था, और सिर्फ मेरा ही नहीं, जिए मेरे friend circle में थे, सभी का same यार की school जाना है, school जाना है मैं साल घर में सिर्फ एक ही दिन happily school अटेंड करता था, पता है किस दिन, एक दिन पहले आता था news, भाइक कल पाटी होने वाला है, पैसे लेख रहा हो, मजे करेंगे, तोड़ा नाचेंगे, डांस करेंगे, खायेंगे, गेंगे, गेंगे, उस दिन हम क्या करते है, happily school जाते ठीक है ना, अब लेकिन, लेकिन, सर, main important क्या, school का मिलना चाहिए, education, अब भाई, यह जो बच्चों के अंदर, यह जो create होता है, unwillingness चीजी होता, क्यों, reason का है, इस चीज़ का, बेको होता क्या था, ना, seriously, मैंने observe किया है, कि अभी तब से हमारा teaching style, मैं ठीचर्स का, वो बैट कि हमने wish किया, good morning, sir, good morning, ma'am, ma'am ने कहा, sir, ने कहा, thank you, bad's out, ठीक है, सुरू क्या होगी, हमने book, अपने हाथ में रखते थे, book, table पर रख दिये, सामने board है, heading लिख दी, और lecture start, कैसे, एक बच्चा होता था, वो reading करता था, और मैं का क्या होता था, इसको translate करना, भाई, translate करने के लिए हमारे पास Google है, हाँ, वहां से कर लेंगे translate, आप teaching कर रहे हो, तो means कुछ तो extra दो, ताकि सुनने है मजा है, यार, एक बच्चा reading कर रहा है, आप translate कर रहे हो, एक बच्चा reading कर रहा है, आप translate कर रहे हो, इसमें मजा नहीं आता था, जो लिखा हुआ है, वही मिलता था जो लिखा हुआ है, वही पढ़ने मिलता था, कुछ extra में मिलता ही नहीं था, जिससर मतलब willingness create हो अंदर, ये चीज create हो, मैं इस अन को हटना हूँ, ऐसा कुछ काम वहां पर होता ही नहीं था, मन में था ही नहीं, सेम काम होगा, आज जाओंगा, सेम काम होगा, आज जाओंगा के लिए याद रखना, इस platform पर आपको इस channel पर नाम किया है, rank one teaching पर याद रखना, हम definitely try करेंगे क्या हम, आपको guarantee देते हैं कि यहाँ पर आपका unwillingness वाला part जो है, वो हट जाएगा, मतलब ऐसा नहीं होगा कि सिर्फ हम exam में top करने के लिए पढ़ाई करेंगे, ऐसा नहीं हम पढ़ने के लिए पढ़ाई करेंगा, और याद रखना, जो बच्छा पढ़ने के लिए पढ़ाई करता है उसका automatic अच्छा marks आ जाता है, क्यों sir, क्योंकि उसको knowledge होता है, ज्यान होता है, उसको idea होता है, जो भी कुछ topic sir ने पढ़ाया है, ठीक है ना, इसलिए यहाँ प पढ़ने वाला, आप पढ़ने के लिए पढ़ाई करो, याद रखना, जो बच्छा पढ़ने के लिए पढ़ाई करता है ना, वो easily अच्छी score से pass हो जाता है, और definitely होगा, means होगा, ठीक है ना, लेकिन sir, एक चीज़ आपको कह रहे हो, कि यह जो हमारा unwillingness create होगा, वो इस platform पर नहीं होगा, क्यों, क्यों, याद रखना, एक चीज़ गैरिंटी है, यहाँ पर जो है ना, आप इच्छा अधारित पढ़ाई करोगे, means आपके मन में desire होगा, कि याद आज पढ़ने मिलेगा, कुछ extra मिलेगा, कुछ तो नहीं है, यहाँ पर मिलने वाला है, ठीक है, reason क्या याद रखना, एक चीज़ याद रखना, यहाँ पर willingness create क्यों होगा, क्यों होगा, उसका कारण, देखो भई, हम ना बच्चे, मैं खुद बच्चे, मैंने कहा है, मैं SYBMS में हूँ, ठीक है ना, मैं खुद एक बच्चा ही हूँ, एक student ही हूँ, लेकिन मैं पढ़ाऊंगा, पर अच्छा पढ़ाऊंगा, देख लेना, इसमें guarantee, लेकिन क्यों, यहाँ पर आपको, willingness create होगा, क्यों, रीजन क्या होगा, याद रखना, education का, मतलब जो पढ़ा रहे है, जो teaching कर रहे है, उसका पहला काम क्या होता है, भाई, learning, मतलब study आपको मिलना चलिए, ठीक है ना, ल इसके लिए हम कोशिश करेंगे, कि लान के साथ थोड़ा बहुत, at least आपको fun भी मिले, fun भी मिले, यह चीज मिले, अजब fun मिलता है वहिया, तो बच्चे को तो मज़ा आता ही है, और आएगा भी ठीक है ना, लेकिन सब fun कैसे मिलेगा, आप तो होने वाले वीडियो के अंद हम होने वाले फोन के बहार होंगे, आप जानते हैं हमे, हमारे नाम भी नी जानते हैं, आप तो सर फन होगा कैसे, आप देखेंगे जब एक तो वीडियो आएंगे आपको, fun कैसे होने वाले, वहाँ पर हम देखेंगे, ठीक है ना, अब एक चीज एक्स्ट्रा मिलेगा, मैं याद रखना, वो हमारा ही होगा, हमारा खुद का होगा, तोरह सा डिजाइन किया होगा, ठीक है ना, अब इतना ही इनफ नहीं है, कुछ एक्स्ट्रा मिल्स याद रखना, जब हमारा लेक्चर्स में चैप्टर्स खतब हो जाएंगे, तो उस चैप्टर के बेश्ट पर डिस्क्रिप्शन में, ठीक है, अब याद रखना, एक कुछन पेपर ऐसी नहीं देंगे यारा, जो कुछन दिया है वह ही नहीं रहने वाला, ठीक है, तो याद रखना, वो इंपोर्टेंट रहेगा, एस पर आर बोड, वो इंपोर्टेंट होगा, उसका हर एक कुछन आप आपका पढ़कर हो जाया, तो एक सेलफ टेस्ट लो, भले ही मैं आपके पास नहीं हूँ, लेकिन फिर भी क्या करो, ये कुशन पेपर का आप यूज करो, सेलफ टेस्ट लो, ठीक है न, अब दोखों इतना इनाफ है, उसके बात बता दो में कुछ चीज है, हमारे राइंग हम कवर करने वाले ICSC और CBSC को, means ये तीनों बोड को हम fully 100% syllabus के साथ यहां पर हम कवर करेंगे, ठीक है, उसके बाद हम सरबात करेंगे, standard important है, कि आप किस class को पढ़ाने वाले हो, ठीक है, तो उसके लिए यहां पर हम start करेंगे, मतलब start means नहीं, 8 standard, 9 standard, 10, 11, 12, means 8 to 12 हम पूरा करेंगे, और उसके बाद हम आगे जाएंगे, जो courses होते हैं, special courses होते हैं, हम उसको भी cover करने वाले है, definitely ठीक है न, उसके बाद एक important news आपके लिए है, कि सर, अभी आप किस standard से start करने वाले हो, अभी आप किस standard से start करने वाले हो, ठीक है न, तो हम जो हमारा पहला syllabus cover जो होने व क्थी के ना मींस हमारे वीडियो जो पहले बनेंगे वो किसके लिए आने वाले हैं 11 स्टेंडर्ड कॉमर्स के लिए हमारा पहला वीडियो अप्लोड होगा और बता दू मैं अपने बारे में ठीक है नए एक शोड़ा से इंट्रोशन ओर कि मैं इसके साथ में अप्शनल मेरा ह जोगरफी है और एस वेल एस मैं बहुत ज़ल साइंस भी टीच करने वाला हूं ठीक है याद रखना आपका फॉर्स्ट फीडियो अप्लोड होगा किसका 11 स्टेंडर्ड सब्जेट रहेगा आपका एकनॉमिक्स और याद रखना हम ट्राइक करने वाले एक लिएस 2024 2024 और जैन या फैब से पहले जैन या फैब से पहले 11 स्टेंडर्ड कॉमर्स का सारा सिलेबस आपको रैंक वैंट टीचिंग पर एविलेबल हो वह सब्जेक्ट कुछ भी हो एकनॉमिक्स मैं पढ़ाने वाला हूं आपको उसके बाद हमारा बीके रहेगा पीचर आएंगे उसके लिए हमारा SP रहेगा ठीक है OC रहेगा SLS आपका जो मैक्स है ठीक है यह सब कुछ कवर होगा और लैंग्वेज के लिए हम ट्राइब करेंगे ठीक है मीन्स यह जो फुली सिल्वर्स जो है ना आपका 100% इस चैनल पर आपको जैन या फैब से पहले में जाएगा स्टैंडर्ड कॉ सिल्वर्स हर एक टॉपिक आपको सब कुछ मिलेगा स्टैंडर्ड याद रखना एक टू टूल स्टैंडर्ड पूरा यहां कवर किया जाएगा लेकिन स्टार्ड कहां से होने वाला है 11 स्टैंडर्ड कॉमर्स से ठीक है पहला वीडियो इसका आएगा economics economics जल्द ही आएगा ज क्योंकि पूरा सिलेबस जो है उनको मिलने वाला है ठीक है ना फुली हंडिट परसंट सिलेबस 11 का हम कवर करने वाले हैं कब से पहले 24 फैब से पहले हम ट्राइग करेंगे कि आपको याद रखना एक चीज हम वो नहीं करेंगे कि कुछ लोग करते हैं कुछ चैप्टर है वो हर एक चैप्टर का उसमें जितने वह टॉपिक्स होंगे आपको सब कुछ यहाँ पर मिलेगा, बोंट स्कीप हम कुछ भी स्कीप नहीं करेंगे ठीक है न उसके अंदर जतने टॉपिक्स रहेंगे कि आख्टिस हम ट्राइ करेंगे उस सारा सारा टॉपिक्स आपको यहा हमारे फॉर्स्ट वीडियो के साथ ठीके बाई बाई टेक गहा है